नमस्कार किसान साथियों, F2DF mobile app और F2DF website आज हमारे किसान साथियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेके आई है। अब एक चीज़ देखिएगा, जो हमारे पशुपालक भाई हैं उनको सबसे बड़ी समस्या का सामना कब करना पड़ता है? जब हमारे पशु को थनैला रोग हो जाता है तब उसे सामना करना पड़ता है। अब अगर आपके पशु को थनैला रोग हो गया, अगर आपने उसका समय रहते उपचार नहीं किया तो हमारा पशुधन है वो ख़राब भी हो सकता है, क्योंकि जिससे पशु का दूध का उत्पादन भी गिरता है और पशु की कीमत है उसमें भी असर पड़ता है, वो उसकी कीमत भी गिरती है। ऐसे में आपको सबसे पहले इस बात का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि अपने पशु को थनैला रोग ना हो। अब सबसे पहले अगर हम बात करें कारण की, कि जो हमारा पशु है उसे थनैला रोग होता है उसके कारण क्या है। अगर मैं बताऊं, अगर हम बताएं आपको तो 99% जो कारण है वो है हमारे पशुपालक भाई की लापरवाही। सबसे पहली चीज़, आपके पशु को थनैला होने के चांसेस सबसे ज़्यादा उस वक्त होते हैं जब पशु जो है जहाँ बैठता है उसके आसपास का जो, उसके आसपास की जो जगह है वो ख़राब हो, वहाँ पे मलमूत्र पड़ा हो, मलमूत्र सड़ रहा हो। कई बार ऐसे किसान साथी गलती करते हैं कि पशु का जो गोबर है उसे इकट्ठा कर देते हैं, उसके अच्छे ढंग से सफाई नहीं करते। तब ऐसे इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि हमारे पशुपालक भाई जहाँ पे पशु बांधा जाता है ना, वहाँ पे हफ्ते में कम से कम एक बार ज़रूर उस जगह की अच्छे ढंग से सफाई करें, उसे बिल्कुल अच्छे ढंग से धोएं। और दूसरी बात एक चीज़ देखिएगा, ये तो बात थी कि जहाँ पे पशु बैठता है वहाँ का एनवायरनमेंट ख़राब है, जिस वजह से पशुपालक जो हमारा पशु है उसे थनैला रोग होता है। दूसरा जो कारण है, जो सबसे महत्वपूर्ण कारण दूसरा क्या है कि जब हम पशु का दूध निकालते हैं, पशु का दूध निकालते हुए क्या करते हैं, जब पशु को के थनों को हम धोते हैं तो कई बार पशुपालक भाई ये गलती करते हैं कि वो ख़राब बर्तन का इस्तेमाल करते हैं और जो पानी है वो ख़राब यूज़ करते हैं, अच्छा साफ़ पानी इस्तेमाल नहीं करते। जिससे क्या होगा, अगर आपका पानी जो है वो साफ़ नहीं होगा ना, तब आप अपने पशु के थनों को धोगे तो क्या होता है, जब आपके पशु के थनों के अंदर दूध आता है ना, अब जब आप उसे धोते हो तब उस वक्त जो पशु के जो थन के छिद्र हैं वो खुल जाते हैं। जब आप अपने पशु का दूध निकालने से पहले उसके थनों को धोते हो, मतलब आपके कटड़ा कटड़ी ने पशु के थनों को चूंगा, उसके बाद पशु का जो थन है उसके अंदर दूध आ गया है, तब अगर आपने ख़राब पानी का इस्तेमाल किया है तो सबसे ज़्यादा चांस है कि आपके पशु को थनैला रोग हो सकता है। क्यों? क्योंकि जब पशु के थन के अंदर दूध नि-, दूध उतर आता है ना, तब उस वक्त पशु के थन के जो छिद्र हैं वो खुल जाते हैं। अब ऐसे में अगर आपने ख़राब पानी से अपने पशु के थनों को धोया या फिर आपके हाथ गंदे हैं, हाथ बहुत ख़राब हैं, तब आपके पशु के जो थन के जो छिद्र खुले हुए हैं उनके अंदर बैक्टीरिया जा सकता है, जिस वजह से पशु का जो थन है वो ख़राब हो सकता है और उसे थनैला रोग हो सकता है, उसके थन में इन्फेक्शन हो सकता है। ये कारण है सिर्फ पशुपालक भाई की लापरवाही, अधिकतर चांस सिर्फ यही है। अब ऐसे में अब बात करते हैं लक्षण की। देखिए, जब आप नियमित अपने पशु का दूध निकालते हैं तब उस वक्त इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि हर एक दो दिन के अंदर अपने पशु के दूध को ज़रूर छानें। अगर आपके पशु के दूध के अंदर छीछड़े आ रहे होंगे तब ये शुरुआत है कि आपके पशु को थनैला रोग होना शुरू हो चुका है, क्योंकि उसके थन के अंदर इन्फेक्शन हो चुका है, या फिर आपके पशु का जो थन है उसके अंदर सोजिश आ जाए।
ये लक्षण है। अब बात करते हैं इसके उपचार की। देखिए, अगर आपको अपने पशु देखिए अगर आपको लगे कि आपका पशु जो है उसे थनैला रोग अब हो चुका है या शुरुआत है, तब आप डॉक्टर की वेट भी मत कीजिएगा कि कहीं ऐसा ना हो कि आप सोचें कि एक दिन के बाद डॉक्टर बुलाए, दो दिन के बाद बुलाए, कोई दिक्कत नहीं है, अभी ये काम निपटा लेता हूँ उसके बाद डॉक्टर को बुलाएंगे। ऐसी लापरवाही बिल्कुल ना करें। उस वक्त समय रहते अगर आपने उपचार किया तो आपका पशु का जो थन है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा। सबसे पहली बात अगर हम बात करते हैं आहार की, आप अपने पशु को उस वक्त क्या खिलाएं जब आपको लगे कि आपका पशु को थनैला रोग हो चुका है, तब उस वक्त आप अपने पशु को आंवला खिलाएं जितना हो सके, क्योंकि आंवला सूखा हो या फिर आंवला जो है आप उसके आंवला के पत्ते भी खिला सकते हो आप अपने पशु को, जिससे क्या होगा, जो आंवला है उसके अंदर विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा होती है। विटामिन सी हमारे पशु का जो थन है उसके इन्फेक्शन को ख़त्म करता है, पहली बात ये। दूसरी बात, आप अपने पशु को कम से कम एक एक चम्मच सुबह और एक एक चम्मच शाम जो उसे आहार खिला रहे हैं उसमें जो मीठा सोडा है उसकी मात्रा को मिलाएं। कम से कम सुबह एक चम्मच, दस ग्राम सुबह और दस ग्राम शाम को एक एक चम्मच आप अपने पशु के आहार में मीठा सोडा मिलाएंगे, जिस वजह से पशु की जो वेन्स है दूध की, ओके, वो साफ भी होंगी और जो पशु का जो इन्फेक्शन है वो जल्दी ख़त्म होगा। और अगर आपके पशु के थन में सोजिश है तो लाल तेल से उसकी मालिश करें, जिससे जो उसकी सोजिश है वो कम होगी। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। अब एक बात देखिएगा, कभी भी ऐसी लापरवाही बिल्कुल भी ना करें कि पशु जहाँ बैठा है वहाँ पे गंदगी हो या फिर पशु के थन आप खराब पानी से धो रहे हो। अगर आपने इसका भी ध्यान रखा ना तो बहुत कम चांसेस हैं, एक या दो परसेंट ही चांसेस होते हैं कि आपके पशु को थनैला रोग हो सकता है, वरना अधिकतर चांसेस तो यही है, अधिकतर कारण यही है कि पशु के आसपास की गंदगी होना। ऐसे में पशुपालक भाई इस बात का ज़रूर ध्यान रखें और हो सके तो जितना इस वीडियो को जितना हो सके उतना फैलाएं, क्योंकि हो सकता है कि आपके प्रयास से दूसरे किसान साथी को फ़ायदा हो सके और उसके पशु जो है उसको थनैला रोग या तो ना होगा, अगर हो गया है तो जल्दी उपचार उसका किया जा सके और घर पे ही बिना पैसे खर्च किए। इस वीडियो को जितना हो सके उतना फैलाएंगे। ऐसे ही प्यार देते रहिएगा, हमारे साथ ऐसे ही जुड़ते रहिएगा। धन्यवाद।